Hello doston, मैं meena meena के एक न्यू ब्लॉग में आप सबका स्वागत है। तो गुड मॉर्निंग दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ आप लोग स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। तो ये आज मैं जा रही हूँ कुछ बढ़िया सा बनाने, बरसात है और ये रहा लहसुन, प्याज, अदरक और टमाटर मेरा ग्रेवी के लिए, और इधर कटा हुआ है तरोई, आलू, और बस तरोई आलू काट के रखा है, थोड़ी सी अदरक है इसमें डाल दिए हैं और चना दाल भिगो करके रख दिए थे सुबह ही हम। और देखिए टमाटर और इसका ग्रेवी बना लिया है सारे मसालों का। तो दोस्तों एकदम प्योर थाली आज मैं बनाने वाली हूँ और ये बहुत अच्छा लगता है खाने में, चावल, रोटी, पराठे चाहे जिसके साथ भी खाइए। ये मेरा मसाला हो गया है तैयार दोस्तों। तो हमारे गांव वगैरह में जब सब्जी तरोई और नेनुआ, लौकी, कद्दू की भरमार होती है, छप्पर छानी में हर किसी के मिल जाएगा। तो दोस्तों क्या होता है ना, जब आ, कोई सब्जी नहीं, ज़्यादातर मार्केट हफ्ते में ही लगती है, सब्जियां ज़्यादा होती नहीं, तो ये सब हम आसपास से भी हमें मिल जाया करती हैं और बड़ी हम लोग बना करके रखते हैं। सभी हमारे यूपी एमपी हर जगह बड़ी तो बना करके ही रखी जाती है, स्टोर करके हम लोग साल भर के लिए रख लेते हैं। तो मैंने तेल कुकर चढ़ा दिया था, तेल डाल दिया था, तेल गरम हो गया है दोस्तों। इसमें मैंने जीरा डाल दिया है और डाल दी थी मैं दो चार ठो बड़ी बड़ी डाल करके ना खुशबू और टेस्ट दोनों ही बदल जाता है एकदम इस चना दाल और तरोई के साथ जो हम सब्जी बनाने वाले हैं ना। और थोड़ा सा पानी डाल दिया है जिससे मसाला मेरा जले नहीं, तो दोनों ही साथ में भूंज लेंगे। मेरी बड़ी भुंजी हुई है तो मैंने अलग से नहीं निकाला है क्योंकि पकाना ही है उसको भी। साथ में सारे मसाले देखिए हमने टमाटर वगैरह डाल करके पका लिए हैं। तो इसमें वही ड्राई डेली वाले मसाले मैंने डाले हैं, हल्दी, नमक, मिर्च, गरम मसाला और ये देखिए नमक डाल दिए हैं हम स्वाद के अनुसार से। टमाटर डालते हैं तो नमक डालना बहुत ज़रूरी होता है जिससे टमाटर अच्छे से पक कर जल्दी और तेल छोड़ देता है, तो जल्दी पक जाता है मेरा टमाटर वाला मसाला। उसके बाद सारे मसाले मेरे डेली वाले मसाले डाल दिए हैं, गरम मसाला, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, सभी मसाले यही डेली जो हम डालते हैं वही डाल दिए हैं। और बढ़िया से भूंज लेंगे इसको अच्छे से, देखिए लाल लाल होते तक भून लिए हैं। तो दोस्तों हम लोगों को यहाँ ज़्यादातर ऐसी सब्जियाँ, देसी स्टाइल वाली सब्जियाँ बहुत बनती हैं, क्योंकि घर में ये सब चीज़ें तो चना दाल डाल दिए हैं बाद में, और जो भिगा कर रखे थे ना वो भी डाल दिए हैं हम।
तो इस सब्ज़ी बनने के बाद बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। छोले, चने और राजमा वगैरह जैसे होते हैं ना, वैसे ही ये सब्ज़ी भी खाने में बहुत ही मज़ेदार रहती है एकदम। और तरोई मैंने काट करके रखी थी, धो करके पानी में डाल के, क्योंकि ख़राब काली पड़ जाती ना, इसलिए पानी में भिगो के रख दिया था। और उसको भी हम थोड़ा सा बड़ा बड़ा बाइट में काटे हैं, क्योंकि कुकर में पकानी है तो बारीक कटिंग करेंगे तो गल जाएगा ना पूरा एकदम से। इसलिए मैंने क्या किया है, थोड़ा सा मोटा मोटा काटा है। और सारे मसालों के साथ में ये भी हम अच्छे से भून लेंगे, अच्छे से सारे मसाले मिला लेंगे, इसमें मिक्स कर लेंगे गोल गोल घुमा करके। और उसके बाद ये देखिए मेरे कितना बढ़िया मसाला एकदम लगा हुआ है, लाल लाल बढ़िया ग्रेवी वाली सब्जी मेरी बनने वाली है। तो दोस्तों ये सब्जी बनाने के बनाने के बाद ना हमें दाल की ज़रूरत और कुछ एक्स्ट्रा की ज़रूरत ही नहीं पड़ती है। इसके साथ ही हमें चावल भी बहुत अच्छा लगेगा खाने में और रोटी भी बहुत अच्छी लगेगी खाने में, चाहे तो पराठा भी खा सकते हैं, वो भी बहुत अच्छा लगता है। और इसमें बिल्कुल एक कप के करीब हमने पानी डाल दिया है, क्योंकि ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे, बड़ी है ना तो बड़ी में पानी सोखता है, इसलिए हमने एक कप पानी डाल दिया है। चना दाल भी है, चना दाल को भी पकने में थोड़ा टाइम लगता है, वरना तो तरोई हमारी पानी वैसे ही छोड़ती है। तो देखिए सीटी लगा देंगे, दो से तीन सीटी आ जाएगी तो फिर हम बंद कर देंगे, मेरा पक जाएगा। इधर चावल चढ़ा हुआ है और आज चावल और ये स्पेशल सब्जी और रोटी बनाएँगे। यही आज का मेरा लंच होगा दोस्तों, दोपहर का खाना। तो ये सब्जी भी कभी-कभी बनाते हैं टेस्ट चेंज करने के लिए, एकदम बढ़िया सा टेस्ट खाने का जब मन होता है ना तो ये सब्जी हम बनाते हैं। तो आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा दोस्तों, ये सब्जी बहुत अच्छी लगती है बन करके और बहुत सिंपल से बन भी जाता है। चना दाल को भिगा दिए थे, एक घंटा पहले भी भिगाएंगे तो भी कुकर में बनाना है तो जल्दी से हमारा बन जाता है। लहसुन मिर्ची अदरक और प्याज टमाटर ले लिए थे ग्रेवी बनाने के लिए, और धनिया मिर्च हल्दी मसाला गरम मसाला ये सब चीज़ें हमने डाल दिया और बहुत कुकर लगा दिया अच्छे से भुनाई करके, बस इजी है एकदम फटाफट बन जाती है, पाँच मिनट में मतलब बन जाती है और बहुत टेस्टी सी सब्जी बनती है, खाने में भी बहुत अच्छा लगता है। हमारे यहाँ तो हम लोगों को सभी लोगों को देसी स्टाइल तरी मतलब देसी खाना ज़्यादा पसंद है, कहने का मतलब देसी खाना हम लोगों को ज़्यादा पसंद है। और अब मैं आ गई हूँ जो है ना रोटी बना देती हूँ, क्योंकि टाइम हो रहा है दोपहर के खाने का, तो मेरे रोटी बनाते बनाते सभी लोग आ जाएंगे, खाने के लिए रेडी हो जाएंगे। बेटी तो रोटी खाती नहीं, उसने पहले ही खाना खा लिया है, इतनी फास्ट रहती है ना, देखती है कि चावल बना और सब्जी दाल जो भी बन गई तो उनको खाना चाहिए रहता है। और बचे हम दोनों, तो अभी हस्बैंड आएंगे ऑफिस से, उसके बाद हम लोग दोनों मिलके लंच करेंगे। अब बस तीन लोग हैं हम लोग, फटाफट हो जाता है, कोई झंझट नहीं। तो जो है ना ऐसी दोस्तों खाने में भी लाजवाब, बनाने में भी आसान।
एकदम चटपटी बनती है मसालेदार सब्जी, तो आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा, है कि नहीं। और चलिए दोस्तों, मेरे को चार रोटी बनानी है, मेरी रोटी फटाफट बन गई है। और उसके बाद फिर चलिए हम थोड़ा सा किचन को साफ़ कर लेंगे और उसके बाद आ जाएंगे हस्बैंड जी और फटाफट खाना लगा देंगे और खाना खा लेंगे। मेरा नहाना धोना पूजा पाठ सब कुछ हो चुका है, क्योंकि बाहर आज थोड़ा सा लेट थी मैं और थोड़ा सा क्या काम कर रही थी मैं उसको आपको कल बताऊंगी। <laughs> कल आपके सामने एक बहुत अच्छी सी चीज़ आपके सामने आने वाली है, है ना। तो मैं वो काम करने लगी तो मुझे थोड़ा सा लेट हो गया, क्योंकि आ, लग गई, मैंने कहा सुबह करूँगी तब जा कर के शाम तक वो बन पाएगी। तो मैंने कहा चलो ठीक है, थोड़ा देर सवेर होती ही रहती है कि नहीं, हम लोग लेडीज़ों के साथ ऐसे ही है, ये काम पहले कर लें वो काम पहले कर लें, करते करते हमारा ऐसे ही दिन निकल जाता है और काम कभी ख़त्म ही नहीं होते हैं। तो ये देखिए हमारी रोटी भी बन गई है और रोटी को बस अब खाना ही है तो इसलिए हम डब्बे में अभी नहीं रखे हैं। और उधर दूध भी मेरा उबल गया है, दूध को भी मैंने उबाल करके नीचे उतार लिया है। जब तक ठंडा होगा उसके बाद हम फ्रिज में रख देंगे और थोड़े से कुक ये सफाई कर लेते हैं, बस हमारा खाना बन करके रेडी हो गया है। तो दोस्तों मेरा किचन भी साफ़ हुआ, थोड़ा सा ऐसे गीला कपड़ा मारना था क्योंकि चींटी मक्खियाँ बहुत लग रही हैं आज, पता नहीं क्यों मक्खियाँ बहुत आ रही हैं, क्योंकि मौसम में धूप ही नहीं निकली है। दस दिन से ज़्यादा क्या महीना होने वाला है मेरे को लग रहा है। जून बीस या पच्चीस जून से हमारे यहाँ पानी गिर रहा है, तब से गिर ही रहा है, बंद ही नहीं हो रहा है। और ये देखिए हमारा खाना बनकर, सब्जी मेरी देखिए कितना अच्छा कलर आया है, बिल्कुल मैंने इसमें कोई कश्मीरी लाल मिर्च या कोई कलर नहीं डाला है, ये नेचुरल कलर इसका सब्जी का ऐसे बन करके आया है दोस्तों। तो चलिए थाली लगा देते हैं आप लोगों के लिए और आप लोग आइए हमारे घर आज लंच करने के लिए। और हम लोग जा रहे हैं अब लंच करने, साहब हमारे आ गए हैं, मैं उनके लिए भी थाली लगा देती हूँ। तो आप सभी लोग साथ मिलकर हम आज का खाना खाएंगे, टेस्टी खाना। तो दोस्तों खाने में है दही और हमारी जो सब्जी आज की स्पेशल चना बड़ी और तरोई डाल करके जो मैंने बनाई, ब-, बनाई है आज। और थोड़ा सा घी लगा देते हैं रोटी में, क्योंकि घी लगी रोटी अच्छी लगती है, कभी-कभी लगा देते हैं, कभी-कभी नहीं भी लगाते हैं। तो आज आप लोगों के लिए थाली लगाए हैं इसलिए हम घी लगा दिए। और सैलेड है, गाजर है और खीरा है हमारे सैलेड में, इसमें नमक डाल देंगे थोड़ा सा सादा नमक, थोड़ा सा काला नमक और डाल देंगे लाल मिर्च पाउडर। जीरा पाउडर मेरा ख़त्म हो चुका है तो उसको भूनना है मुझे, भून करके रख लेती हूँ। तो ऐसे ही काम आता है ज़रूरत में।
जब भी तुरंत कुछ बनाना है तो फटाफट बना लो, है ना। और ये रहा राइस मेरा। तो भैया आज की एकदम देसी प्योर वेज थाली तैयार हो गई है मेरी बन करके। ये देखिए दोस्तों कितनी बढ़िया लग रही है और खाने में भी उतनी ही स्वादिष्ट जितनी देखने में लग रही है उतनी ही खाने में भी ये थाली मेरी स्वादिष्ट है।
आज हमारे यहाँ देखिए कितनी बारिश हो रही है, बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है। तो मैंने थोड़ी सी वीडियो बनाई और बहुत मज़ा आ रहा है बारिश में, अच्छा लग रहा है बारिश का मौसम। तो दोस्तों शाम हो गया है, शाम को पाँच बज रहे हैं और मैं इधर छत पे आई हूँ थोड़ा काम से। तो दोस्तों आप लोगों को आज की मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जो दोस्त मेरे वीडियो में नया है वो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो आज के लिए इतना ही, बाय बाय। कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ।